Okay, good morning students. हम वही चैप्टर को आगे कंटिन्यू करेंगे। चैप्टर का नाम आपको याद होगा, it is Outcomes of Democracy. Okay, तो इसी चैप्टर को हम आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। अब देखो, हमने पिछली बार ये प्रूव कर दिया कि democracy is better form of government. अब हम क्या कर रहे हैं, जब हम, हम सोचते हैं, आप कोई भी चीज़ सोचो, आपको एक फ्रिज खरीदना है सपोज, और आप सोचें कि मैं किस कंपनी का फ्रिज खरीदूं, तो आप क्या करोगे, आप सोचोगे कि मुझे फ्रिज खरीदना है तो मुझे, मेरे पास सपोज़ कि आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं, आप सैमसंग का ले सकते हो, आप एलजी का ले सकते हो, आप गोदरेज का ले सकते हो। तो आप सोचो कौन सा लेना है, तो आप उसको कंपैरिजन करोगे और आप कंपैरिजन के लिए सोचोगे कि कौन-कौन से पैरामीटर मुझको देखने हैं। आप देखोगे कि किन पैरामीटर्स, तो आप देखोगे मैंने देखा कॉस्ट, फिर आपने देखा कि इलेक्ट्रिसिटी कितना कंजम्पशन होता है, फिर आपने देखा कि उसके में जो स्पेस है वो कितना है। सपोज आपने ये तीन पैरामीटर रख दिए और इन तीन पैरामीटर के हिसाब से आप कंपैरिजन कर रहे हो कि एलजी का कितना है, सैमसंग का कितना है, गोदरेज का कितना है। तो when we want to compare, तो हम कुछ पैरामीटर्स, पैरामीटर्स का मतलब कुछ इंडिकेटर्स डिसाइड करते हैं कि इस बेस पे हम कंपैरिजन कर रहे हैं। Okay, now we are comparing governments, हम गवर्नमेंट को कंपेयर कर रहे हैं। अब हम डेमोक्रेसी और दूसरा टर्म ले रहे हैं नॉन डेमोक्रेसी। अब हम उसको मोनार्की या डिक्टेटरशिप नहीं कह रहे हैं, वो कुछ भी हो सकता है। तो हमने देखा कुछ गवर्नमेंट डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है एंड कुछ गवर्नमेंट नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है। तो वी आर कंपेयरिंग। अब इन कंपेरि-, कंपैरिजन के लिए हमने कुछ पैरामीटर चुने हैं। तो फर्स्ट पैरामीटर जो हमने चुना वो है अकाउंटेबिलिटी, रिस्पॉन्सिव एंड लेजिटिमेट। ये थ्री वर्ड्स आपकी बुक में भी दिए हैं, हम सेम वर्ड्स को यूज़ करेंगे। तो हम कहेंगे हम we are comparing democratic and non-democratic government on the basis of their accountability, responses, uh, responsive and legitimate nature. Okay, what does it mean? अब समझना भी तो है कि यह है क्या। तो अकाउंटेबल का मतलब होता है आंसरेबल, आंसरेबल। रिस्पॉन्सिव का मतलब होता है रिस्पॉन्सिबल। लेजिटिमेट का मतलब होता है लीगल। तो आप देखो, अगर हम बात करें तो democracy is more accountable and responsible than other non democratic government. Why?
Why it is responsible? Because it is, it is accountable. ठीक है, जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है उसे बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी से काम करना पड़ता है। अगर वो रिस्पॉन्सिबिलिटी से काम नहीं करेगी तो उसे हर पाँच साल में गवर्नमेंट सिटीजन को जवाब देना पड़ेगा, आंसरेबल। मान लो मैं आपके क्लास के रूम में एक कैंडल जलती हुई छोड़ के चली जाऊँ और मैंने कहा ये एक कैंडल जल रही है क्लास टेंथ, ये कैंडल बुझनी नहीं चाहिए, ठीक है, तो आप में से कोई भी उस पर ध्यान नहीं देगा क्योंकि मैंने रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स नहीं की। एक क्लास में थर्टी टू स्टूडेंट हैं, एक में थर्टी एट स्टूडेंट है, एक सोचेगा दूसरा उसका ध्यान रखे, दूसरा सोचेगा दूसरा ध्यान रखे, और फाइनली वो कोई भी ध्यान नहीं रखेगा और कैंडल बुझ जाएगी। लेकिन अगर मैं गई और मैंने कहा कि क्लास मॉनिटर बच्चे आप इस कैंडल के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, you are answerable, अगर ये कैंडल बुझी तो मैं तुमसे ही पूछूंगी, उस समय वो ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल हो जाएगा क्योंकि उसे पता है कि मैडम मुझसे पूछेंगी, मैं इसके लिए आंसरेबल हूँ, तो वो उसका ध्यान रखेगा। सो सेम यहाँ होता है कि जब गवर्नमेंट को पता है कि we are chosen by the people, we are answerable to the people, तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी से काम करती है। नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को पता है कि लोगों ने हमको चुना भी नहीं, लोग हमको हटा भी नहीं सकते, तो वो अपने मनमौजी से काम करती है, रिस्पॉन्सिबल नहीं होती ज़्यादा, ठीक है, अपने हिसाब से काम करती है, किंग को जो पसंद है, डिक्टेटर को जो पसंद है, अपने फैसलों को लोगों के ऊपर थोप देती है। और डेमोक्रेसी में हर पाँच साल में तो इलेक्शन होता ही है, साथ के साथ आपको पता है पार्लियामेंट में, आपको पता है स्टेट लेजिस्लेचर में MPs and MLAs government के से, मिनिस्टर से, प्राइम मिनिस्टर से, चीफ मिनिस्टर से क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, उनसे किसी भी इश्यू पे उनके व्यूज़ मांग सकते हैं और इस तरह से वो गवर्नमेंट को कंट्रोल करते हैं। मीडिया is there, media की फ्रीडम है, तो मीडिया होने से ट्रांसपेरेंसी आती है। गवर्नमेंट का कोई भी जब कानून बनता है तो या कोई भी एक्शन होता है उसमें एमपी एमएलए डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मीडिया के थ्रू हम लोग भी पूछ सकते हैं, हम मीन्स सिटीजन्स, तो there is transparency. तो हम कह सकते हैं कि इस वाले पैरामीटर का अगर हम कंपैरिजन करें तो democracy is no doubt better than non democratic. And third, it is legitimate, it is legal. ये किसी ने जोर ज़बरदस्ती ताकत से सरकार नहीं बनाई, जिसको इलेक्शन में ज़्यादा वोट मिले उसने सरकार बनाई, तो इट इज़ लिजिटिमेट। लिजिटिमेट का मतलब होता है ये कानूनी गवर्नमेंट है, गैर कानूनी नहीं है।
लोगों की गवर्नमेंट है, लोगों ने उसको इलेक्शन से किया है। डिसीजन मेकिंग जितना भी गवर्नमेंट में हो रहा है, पार्टिसिपेशन ऑफ पीपल, लोगों का पार्टिसिपेशन हो रहा है। Regular fair and free elections हो रहे हैं, पार्लियामेंट में और स्टेट लेजिस्लेचर में डिबेट हो रही है। ये जो पॉइंट्स हैं वो इसको अकाउंटेबल एंड रिस्पॉन्सिबल बनाते हैं। डिसीजन मेकिंग वन पर्सन के हैंड में नहीं है, सब कुछ में ट्रांसपेरेंसी है। अब तो हमारी कंट्री में आर टी आई एक नया कानून भी बना है, राइट टू इंफॉर्मेशन। किसी भी चीज़ के बारे में हम सरकार से, सरकार के किसी भी डिपार्टमेंट से कोई इंफॉर्मेशन मांग सकते हैं, तो राइट टू इंफॉर्मेशन है। So no doubt democracy is better than non democratic governments. So on this parameter we can say कि डेमोक्रेसी में कोई कमी नहीं है। पहले पैरामीटर में अगर हम कंपैरिजन कर रहे हैं कि हमें डेमोक्रेसी चाहिए या नॉन डेमोक्रेसी, तो democracy is better form. Okay, इसके लिए please page refer page 91 and 92 of NCERT book, इसको आप ज़रूर एक बार रीड कर लीजिए। Now the next second parameter is economic growth and the development. Economic growth का मतलब इकोनॉमिक आप पढ़ते ही हैं, इट इज़ मनी रिलेटेड, ठीक है, इकोनॉमिक्स पूरा सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हैं। अगर हम इसमें कंपैरिजन करें बच्चों तो हम देखेंगे कि democracy is not very much successful, it is not very much successful. How? आपकी बुक में पेज नंबर 94 पे टेबल नंबर 2 दिया है, इसको एक बार देखिए। आप देखेंगे उसमें इकोनॉमिक ग्रोथ रेट दिया है, तो हम देख रहे हैं कि वो कंट्रीज जहाँ डिक्टेटरशिप है उनकी economic growth rate democratic countries से कंपैरेटिवली हाई है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है बट माइल्ड हाई है। तो ये हम एक रिजल्ट कह सकते हैं कि इकोनॉमिक फ्रंट में डिक्टेटरशिप्स ज़्यादा बेटर रिजल्ट दिखा रही हैं, लेकिन ये जो पॉइंट है पहला वाला वो इतना ज़्यादा इफेक्टिव है कि हम इसको इग्नोर कर रहे हैं। और ऐसा क्यों हो रहा है, इसके पीछे कई कारण हो सकते हैं। जैसे हमने कहा था कि यहाँ लंबी डिबेट्स के बाद डिसीजन होता है, सबसे कंसेंट लिया जाता है, वहाँ वन पर्सन के पास डिसीजन मेकिंग है, तो हो सकता है डिसीजंस थोड़े फास्ट हो जाते हों, तो शायद इसलिए भी फ़र्क पड़ता है। लेकिन हम डेमोक्रेसी में इकोनॉमिक रेट एंड डेवलपमेंट कम क्यों है, हम डेमोक्रेसी को ज़्यादा उसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं मान रहे हैं। हम मानते हैं कि उसके पीछे कई सारी चीज़ें हैं, जैसे population size, historical background of country, it is very very important. आप देखो कि जितनी भी डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ हैं वो सब न्यू डेमोक्रेसीज हैं। न्यू डेमोक्रेसीज हैं का मतलब उनमें से most of the most of them were colonies, ज़्यादा से ज़्यादा उनमें से कैसी थी जो किसी दूसरी कंट्री के कंट्रोल में थी। तो अब जाके जब वो इंडिपेंडेंट हुई हैं तो उनको टाइम लगेगा इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट को कोप अप करने का। ऐसे ही ग्लोबल सिचुएशन, वर्ल्ड में बाकी चीज़ें उनको कितनी सपोर्ट कर रही हैं, बाकी कंट्रीज से रिलेशंस कैसे हैं, ये भी इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में अपना रोल प्ले कर सकता है। लेकिन जस्ट हम क्या बोलेंगे कि ऑन दिस पैरामीटर, अगर कभी आपका एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि on the basis of economic growth and development how can we compare democratic and non democratic countries, तो आप बोलेंगे कि on this ground democracies are less successful than non democratic countries and this table proves it. आप देख लीजिए, टेबल एक बार रीड कर लीजिएगा, उसमें मैंने आपको बता भी दिया, पेज नंबर 94 का टेबल में आपको दिखाया हुआ है। ओके, सेम वे इसी से रिलेटेड है reduction of poverty and inequality, इसमें भी डेमोक्रेसी लेस सक्सेसफुल है। रिडक्शन ऑफ पॉवर्टी क्योंकि इकोनॉमिक डेवलपमेंट कम हो रहा है, क्योंकि इकोनॉमिक ग्रोथ जीडीपी नीचे जा रही है, तो पॉवर्टी भी अभी तक जो डेमोक्रेटिक कंट्रीज हैं वो गरीब हैं। ठीक है, most of the democratic countries are poor, but again mind this, democracy ninety percent democracy is not responsible that for this poverty. This historical background, आप कह सकते हैं long colonial period is responsible for this poverty, क्योंकि अभी हम 60-70 साल में इतने ज़्यादा डेवलप नहीं हो सकती कि पॉवर्टी हमारी बहुत कम हो जाए। तो these causes are responsible for this. We can not blame democracy for this, but yes it is true that democratic countries are more poor than other form of government, other non-democratic countries. And same way inequality, inequality in income, income distribution. Economically जो हम बात कर रहे हैं तो इकोनॉमिकली आप देखोगे कि इनकम डिस्ट्रीब्यूशन में भी इनइक्वालिटी है, यानी कि कुछ लोगों की इनकम बहुत ज़्यादा है और कुछ लोगों की इनकम बहुत कम है, तो इकोनॉमिक गैप बहुत ज़्यादा है। आपके बुक में एक बहुत अच्छा सा कार्टून बना है, एक ऐसे पिज़्ज़ा बना है और उसमें लिखा ऐसे दिखाया है, ये छोटा पीस खाने के लिए तो आप क्लास में 38 स्टूडेंट हैं, हमने दो बच्चों ने तो ये पूरा इतना सारा ले लिया, ये सारा ग्रीन कलर, बोला ये ताकतवर थे, इन्होंने कहा ये हम खाएंगे, और बोला बाकी थर्टी सिक्स बच्चे इसको बांट लो। तो ऐसा ही हमारी कंट्री में हो रहा है। पुअर और रिच का डिफरेंस ज़्यादा हो रहा है, अमीर बहुत ज़्यादा अमीर होते जा रहे हैं और गरीब धीरे धीरे ज़्यादा गरीब होते चले जा रहे हैं। So economic inequality is there. Now तो दो पैरामीटर हमने ऐसे देखे जिस पे हम कह सकते हैं कि democracy is not very successful. The fourth one is accommodation of social diversity. Accommodation का मतलब होता है एडजस्ट करना। मान लीजिए ये एक सोफ़ा है और इसमें हमारे तीन पाँच चार बच्चे बैठे हैं इस बेंच पे और दो बच्चे और आ गए, बोला हम जरा खिसको, आप हमें भी बैठने दो, और उन्होंने उनको बैठने दिया। तो अकोमोडेट करना, अपने साथ एडजस्ट करना। तो डेमोक्रेसी में सोशल डाइवर्सिटी बहुत अच्छे से अकोमोडेट होती है। अभी मैंने पहले भी आपको एक एग्जाम्पल दिया था, यहाँ कहीं मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था कि डिफरेंट टाइप के, हाँ पहले दिन वाली क्लास में कि we have different social groups, ठीक है। हमारे जो सोशल ग्रुप्स हैं बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है हमारी कंट्री में। तो आप देख रहे हैं ना, वो हिंद देश के निवासी सभी जन एक हैं, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक हैं, है ना। वो उस सॉन्ग में पूरा ये डाइवर्सिटी का कॉन्सेप्ट आ गया है। कास्ट अलग, रिलीजन अलग, जेंडर सेक्स अलग, मेल फीमेल, अब third gender is there, then place of birth, place of birth अलग। आप देखोगे कि कल्चर का कितना डिफरेंस, फूड का कितना डिफरेंस, लैंग्वेज हमारी कंट्री में इतनी ज़्यादा कि अपनी कंट्री में ही हम अलग अलग एरिया के लैंग्वेज को नहीं समझ पाते। तो इतने सारे डिफरेंसेस हैं। इन डिफरेंसेस को रह होते हुए भी हम एक ही कंट्री में कैसे पीसफुल एंड हारमोनियस, हारमोनियस का मतलब मिलजुल कर रहना, सब आपस में मिलजुल कर कैसे रहेंगे, ये डेमोक्रेटिव कंट्री में ही हो सकता है। नॉन डेमोक्रेटिव में हो सकता है एक ही कास्ट को प्रमोट कर रहे हों, एक ही रिलीजन को कर रहे हों, एक ही जेंडर को कर रहे हों। जैसा हमने नाजिज़म में देखा कि उन्होंने केवल नॉर्डिक आर्यंस को ही सुपीरियर समझा, बाकी सबके राइट्स को ख़त्म कर दिया। सो you can say कि harmonious and peaceful life is possible in democratic country because there is accommodation of social diversity. Democracy is best suited, अगर हम बात करें तो डेमोक्रेसी इन सब चीज़ों में बिल्कुल बहुत अच्छे से काम करती है। It promotes equality, it accommodate different social group, इसको एबिलिटी है डिफरेंट सोशल डिफरेंसेस को हैंडल करने की, हर एक सोशल ग्रुप को रिस्पेक्ट ऑल द सेक्टर्स, जितने भी सेक्टर्स सोसाइटी के हैं सबको रिस्पेक्ट मिलता है।
और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, democracy is rule of people, democracy is rule of majority, but it is not rule by majority. What does it mean? कि जो पार्टी ज़्यादा जीत के आई वो तो गवर्नमेंट बनाएगी, लेकिन ऐसा नहीं है कि जो सोशल ग्रुप मेजॉरिटी में है वो गवर्नमेंट बनाए। नो, हो सकता है कि वो ग्रुप जो कि माइनॉरिटी में है, माइनॉरिटी मतलब लेस इन नंबर, नंबर, इसको भी अगर ज़्यादा लोगों ने वोट दिया है तो ये भी गवर्नमेंट बना सकते हैं, इनका भी पार्टिसिपेशन है। और तो आप छोड़ दीजिए, उनको रिजर्वेशन भी मिला है। हमने देखा था ना, do you remember S C and S T के लिए पार्लियामेंट एंड स्टेट लेजिस्लेचर में सीट्स रिजर्व है, जस्ट टू रिस्पेक्ट माइनॉरिटी। जो लोग मार्जिनलाइज थे, जिनको पास्ट में ज़्यादा मौका नहीं मिला आगे आने का, आगे कब पहुंचेंगे, बराबरी की बात कब होगी, जब रेस एक पॉइंट से शुरू होगी ना। यहाँ से हमने रेस शुरू की और ये हमारे फिनिशिंग लाइन है, हमने यहाँ से रन करना शुरू किया तो ये इक्वालिटी है। अब हमने देखा कि एक तो पहले यहाँ था, दूसरा यहाँ है और तीसरा यहाँ है, और हम यहाँ से रेस स्टार्ट कर रहे हैं, तो क्या ये इक्वालिटी है? नो। ठीक है, स्टार्टिंग पॉइंट सेम होना चाहिए। ये तो बेचारा पहले ही इतना छूटा है। Why? Because of our social setup, because of our historical background. आपने क्लास एट्थ में मार्जिनलाइजेशन के दो चैप्टर पढ़े थे कि कुछ सोशल ग्रुप्स नॉर्मल से पीछे छूटे हुए हैं, तो पहले हमको उनको extra weightage, extra reservation, extra provision करके सबको पहले एक जगह लाना है। जब सब एक जगह पहुंच जाएंगे उसके बाद हम इक्वालिटी की बात करेंगे। तो ऐसा सोच, ऐसा इक्वालिटी का नोबल जो कॉन्सेप्ट है वो केवल डेमोक्रेसी में ही हो सकता है, नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज में ऐसा नहीं होता। आपने पावर शेयरिंग का पूरा चैप्टर पढ़ा है, आपने देखा कि हमारे जितनी भी डेमोक्रेटिक कंट्रीज हैं they believe in the method of power sharing. उनमें जो ताकतवर है या जो ज़्यादा नंबर में है वही पावर में बैठ जाए और सारा कुछ अपने कंट्रोल में रख दे, ऐसा नहीं होता। दे बिलीव इन शेयरिंग, वो पॉलिटिकल पावर को शेयर करने में बिलीव करते हैं, चाहे वो सोशल ग्रुप, वो पॉलिटिकल पार्टी लेस नंबर में हो या ज़्यादा में। तो in this front democracy is very very successful. Non democratic country में हम इन बातों को इमेजिन भी नहीं कर सकते। So democracy is very very much successful in terms. ये कभी आपको पूरा फाइव मार्क का क्वेश्चन एक साथ आएगा कि आपको पांचों पॉइंट करने होंगे, कभी-कभी एक ही पॉइंट को डिस्क्राइब कर दिया जाएगा। ऐसे क्वेश्चन आ जाएगा, prove that democracy accommodate social diversity, और फाइव मार्क का क्वेश्चन आ जाए तो आपको उस समय इसको डिटेल में बताना है। Now the fifth thing, it is again very very much important, dignity and freedom of citizen. Democracy is the only form of government where the dignity and freedom of citizen is respected, is honored. पहली वाली क्लास में डिग्निटी का मीनिंग, उसका बैकग्राउंड मैंने आपको बता दिया। तो डेमोक्रेसी में ही हमको फ्रीडम है। आपने, अ, पिछले साल क्लास नाइन में डेमोक्रेटिक राइट्स एक चैप्टर था, उसमें देयर आर सिक्स राइट्स और एक राइट था right to freedom, right to freedom, और इस राइट टू फ्रीडम के अंदर भी सिक्स फ्रीडम्स मिली थी। हम कहीं भी इंडिया में रह सकते हैं, हम पीसफुली असेंबल हो सकते हैं, हमें अपना रिलीजन मानने की पूरी फ्रीडम है, हमको अपना एजुकेशन अपने हिसाब से लेने की पूरी फ्रीडम है, हम अपनी मर्जी से अपना ऑक्यूपेशन, अपना बिजनेस, अपनी नौकरी चूज़ कर सकते हैं। ये सारी फ्रीडम्स डेमोक्रेसी में ही मिलती है। डेमोक्रेसी में ही डिग्निटी ऑफ सिटीजन को रिस्पेक्ट मिलता है। How by the process of voting. आप देखो चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, सबको वोटिंग राइट है। हमने बस एक रूल बनाया, eighteen years of age. I think you must knowing the, uh, universal adult franchise, चाहे उसमें साफ लिखा है every citizen of India who has completed eighteen years of age is eligible for voting irrespective of caste, religion, sex, place of birth, area of living, language spoken, कुछ भी हो, बस केवल एक ही चीज़ देखी गई है, age. If a person, if a citizen is adult, he is he or she is eligible for voting. कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं, सबको इक्वल राइट्स, सबके वोट की वैल्यू इक्वल। ऐसा नहीं है कि अमीर है तो उसके वोट को फाइव गिन लें और गरीब है तो उसका वोट को वन गिने। No, one vote one value, ठीक है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि dignity of freedom, dignity of citizen and freedom, इस पैरामीटर के हिसाब से भी हम डेमोक्रेसी को फुल मार्क्स दे सकते हैं। तो अगर अब मार्क्स देने की बात आए तो हमने देखा कि डिग्निटी एंड ये जो है हमारा, देखो डिग्निटी फाइव, फाइव पॉइंट में डेमोक्रेसी को फुल मार्क्स मिल रहे हैं, फोर एकोमोडेशन में डेमोक्रेसी को पूरा मिल रहा है, आप देख सकते हो कि फर्स्ट वाला पॉइंट अकाउंटेबिलिटी, रिस्पॉन्सिबल, लेजिटिमेट में डेमोक्रेसी एकदम नंबर वन है। ये दो पॉइंट्स ऐसे हैं जिसमें डेमोक्रेसी ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं है, थोड़ा कम सक्सेसफुल है। तो ओवरऑल हम कह सकते हैं कि आजकल के ज़माने में in modern world democracy is the best form of government in comparison of other forms. और इसका एक प्रैक्टिकल प्रूफ ये है, अगर आपके पास पिछले साल की बुक है क्लास नाइन में chapter one that was deleted but there is a map, मैं आपको लाइव क्लास में वो मैप शेयर करूंगी। आप देखोगे कि जो जितनी भी कंट्रीज़ वर्ल्ड की हैं जहां मोनार्की थी या जहां डिक्टेटरशिप थी, वो धीरे-धीरे सब, चाहे तो रेवोल्यूशन के द्वारा, चाहे पीसफुल मोमेंट के द्वारा, मास मोमेंट के द्वारा, they all are converting into democracy. तो कुछ तो अच्छा ही होगी ना, तभी तो ये सारी कंट्रीज अब डेमोक्रेटिव होती जा रही हैं। So this is all about this chapter outcomes of democracy. We will discuss this chapter again in live class, and it is your responsibility and your moral duty to read chapter line by line. Okay, read, uh, see all, uh, cartoons which are given, uh, in book. आपके पिक्चर इंटरप्रिटेशन के क्वेश्चंस भी आप आते हैं, आपने सैम्पल पेपर में देखा होगा, उन कार्टून्स में हंसी तो आपके साथ साथ जो डेमोक्रेसी का मैसेज छुपा हुआ है वो आप समझने की कोशिश कीजिए। And if you have any doubt you can ask me. Thank you.